इतिहास अगर साजिश के तहत बदला गया, आप मानते हैं कि अब जो इतिहास बदलना चाहिए, आप समझ रहे हैं कि लॉबी भी उठेगी। मैं मैं सबसे पहले पूछना चाहती हूँ कि आपके जहन में कौन से नाम आते हैं जब आ, इतिहास को बदलने के गुनहगारों की हॉल ऑफ फेम के बारे में सोचते हैं,
देखिए, इस देश के मैं मैं एक दो का नाम नहीं लूंगा, लेकिन मैं एक इशारा ज़रूर करूंगा कि नहीं नहीं, डरता तो बिल्कुल नहीं हूं मैं, डरता तो खैर।
या हॉल ऑफ शेम कहा जाए? डरते हैं आप? तो फिर बोलिए, खुल के बोलिए। Manoj Muntashir कहाँ इशारों में बात करता है, वो तो खुल के बोलता है।
तो नाम पे जाने की जगह मैं आपको सिर्फ ये बताता हूं कि हमने जो कहानियां पढ़ी हैं, हमने जो history पढ़ी है, क्या ये इत्तेफाक है कि वो history 90% history books जो हमारे सिलेबस में चली हैं वो वामपंथियों की लिखी हुई हैं? अब मैं ले रहा हूं नाम, ये इत्तेफाक है? ये ये history के साथ इस तरह का पार्शियल बिहेवियर आपको लगता है संजोग था, बस बाई चांस हो गया है, बाई चांस हो गया कि ये तो अब 90% से यही लोग, अच्छा बाकी कोई और history नहीं लिखता। ये वामपंथी इतिहासकार जिन लोगों ने 1962 के इंडो china war में china का समर्थन किया था, ये देश प्रेम का दा नहीं जानते, ये राष्ट्र प्रेम का रा नहीं जानते। तो जब ये हमें history पढ़ाएंगे तो वो history कैसी होगी और उस history को पढ़ के जो जनरेशन आगे बढ़ेगी वो कैसे निकलेगी, इस पे मैं क्या बोलूं, सब सामने है आपके।
लेकिन मनोज जी, आपने खुद ही कहा कि आ, बाकी लोगों के इख्तियार में था कि वो कुछ करते पर लेजी रहे। कम से कम आप इनको ये तो कहेंगे कि ये मेहनती रहे, इन्होंने लिखा।
हाँ, देखिए, हमेशा होता है जो नेगेटिव फोर्सेस होती हैं बहुत मेहनती होती हैं, वो हमेशा से। तो नेगेटिव फोर्सेस मेहनत करती हैं क्योंकि आ, ये जो दुनिया का फैब्रिक है ना, वो
तो आपको लगता है कि पॉजिटिव चीज में मेहनत ही नहीं लगती, पॉजिटिव खुद हो जाता है? ये क्या कह रहे हैं आप?
पॉजिटिव चीज़ में मेहनत लगती है, दुगनी मेहनत लगती है। नेगेटिव को पहले मिटाना पड़ता है। नेगेटिव तो ऑलरेडी जीरो से शुरू कर रहा है, हम तो जीरो में नहीं शुरू करते, हम तो माइनस हंड्रेड से शुरू करते हैं कि भाई ये जो माइनस हंड्रेड, हमारी प्रॉब्लम ये थोड़ी है कि अब हमें आगे का इतिहास ठीक करना है, ये तो छोड़िए, हमारी प्रॉब्लम ये है कि जो हमारे पीछे 1200 साल हैं पहले उनका ठीक करना है। वो कितनी मेहनत का काम है। हमें वो जो 400 साल जो हमें कहते हैं कि हमने तो इनके इनको अपनी जूतियों की नोक पे रखा 400 साल, एक बात ये मानते हैं कि इन्होंने हम पे रूल किया और इस बात में ये बहुत खुश होते हैं। और फिर जब मैं इन्होंने कह रहा हूं तो मैं इन्होंने किसी मुसलमान की बात नहीं कर रहा, उसमें हिंदू भी शामिल हैं, उसमें हर कोई शामिल है जो कि इस सोच के साथ जुड़ा हुआ है, ये हिंदू मुसलमान का मुद्दा नहीं है। तो हम पे रूल किया गया, ये जो चीज़ है कि हम पददलित थे, हम दबे थे, हम कुचले थे, हम बेचारे थे, ये अंग्रेज़ों का नैरेटिव था। जब अंग्रेज़ यहाँ आए तो पूरी दुनिया के सामने जो उन्होंने तस्वीर पेश की वो क्या थी? वो लॉर्ड मैकाले का अगर आप स्पीच सुने जो उन्होंने ब्रिटिश पार्लियामेंट में दिया है, तो वो तस्वीर ये थी कि हिंदुस्तान बड़ी बुरी हालत में था और हिंदुस्तान को तो क्या है, they have always been ruled, इनके ऊपर तो मुगलों ने रूल किया, अफगानों ने रूल किया, तुर्कों ने रूल किया, जो भी आता है इनके ऊपर रूल कर देता है।
इस नोशन को भी हिस्टोरियंस ने चैलेंज नहीं किया कि हम पे कभी रूल किया ही नहीं गया, हम कभी गुलाम रहे ही नहीं हैं। तो मैं खाली ये कह रहा हूं कि ये लोग जो है मैनेज करते रहे देश को, और मैनेज कैसे करते रहे कि ठीक है हिंदू राजाओं को फोड़ो और इनके साथ मिलकर मैनेज करो कि आप हमारे अंडर में रहो, टैक्स हमें दो, आप करो अपना जो करना है। और ये वो टाइम था जब जितने भी बड़े हिंदू राजा थे वो पता नहीं शांतिप्रियता की वजह से या किस वजह से चुप बैठ गए कि ठीक है हमारा जा क्या रहा है, मतलब हुकूमत हमारी है, राजपाट हमारा है और तुम्हें एक टैक्सेशन का हिस्सा चाहिए, चलो हम देते रहते हैं। टैक्सेशन इनको देने का मतलब ये नहीं था कि हम इनके गुलाम थे। ये अगर आप देखें साउथ की तरफ कभी पहुंचे नहीं, साउथ की तरफ ये छुट्टा पुट्टा हैदराबाद हैदराबाद के अलावा कहीं आगे घुस नहीं पाए। गुजरात की तरफ इनकी कभी पैठ बनी ही नहीं, राजस्थान इनका कभी हुआ ही नहीं। छत्रपति शिवाजी महाराज ने यहां महाराष्ट्र में इनको दाखिल नहीं होने दिया। तो भाई साहब कहां के मुगल और कहां के आप बादशाह और कहां के जिले इलाही। तो ये जो history पढ़ा रहे हैं आप, इसको भी बदलिए कि पूरे हिंदुस्तान पे मुगलों की हुकूमत थी, पूरे हिंदुस्तान पे मुगलों की हुकूमत कभी नहीं थी।
पर।